Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं हैदराबाद की ख़ास kulfe ki katli और तले हुए गोश्त की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देख सकते हैं आप ये tala hova gosht कितना मज़ेदार बना है और ये कतली कितनी मज़ेदार लग रही है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये टेस्टी कॉम्बिनेशन। तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम तुअर की दाल को धोकर कुकर में ऐड कर दिया है। इसमें हम पाँच कट्टे kulfe ki Bhaji के ऐड करेंगे और सिर्फ पत्ते कट तोड़ के डालने हैं, डंडी नहीं। साथ ही में मैं इसमें one teaspoon ginger garlic paste, नमक ऐड करेंगे, half teaspoon turmeric powder add करेंगे और टू टीस्पून ग्रीन चिली का पेस्ट। हरी मिर्ची में ये दाल बहुत ही मज़ेदार लगती है, तो डाल के ज़रूर देखें। एक Kairi ऐड कर रही हूँ मैं, ये खट्टी वाली Kairi है। अगर आपकी Kairi खट्टी ना हो तो आप दो ऐड कर सकते हैं। अब इनको मिलाना नहीं है, अगर हम मिला देंगे तो Kairi की वजह से दाल गलेगी नहीं। पाँच छः विजिल के बाद में स्टोव की फ्लेम बंद कर दी थी मैंने। अब प्रेशर रिलीज़ हो गया है, दाल अच्छे से गल गई है। अब हम इसको मैश कर लेंगे। Kulfe ki katli की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, तो डिटेल रेसिपी के लिए आप वो रेसिपी चेक कर सकते हैं। मैश करने के बाद में मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया और थोड़ा सा नमक टेस्ट करके। और ये जो kulfe ki katli होती है ये बहुत ज़्यादा पतली नहीं होती, जिस तरह से खट्टी दाल होती है वैसे नहीं, थोड़ी सी गाढ़ी होती है। और गर्मियों में ये हैदराबाद में बहुत बनाई जाती है, बहुत शौक़ से खाई जाती है, क्योंकि कुल्फ़ा जो है पेट के लिए बहुत ठंडा होता है। अब मैंने इसमें थोड़े से कर, करिया पाक के पत्ते ऐड कर दिए। अब ये एक बॉयल आने तक, दो तीन बॉयल आने तक मैंने इसको अच्छे से बॉईल कर लिया है दाल को। दाल पक गई है। अब हम इसको साइड में रखेंगे और इसका बघार कर लेंगे। तो हाफ कप मैंने Oil ऐड किया है, इसमें एक टीस्पून ज़ीरा, एक रेड चिली को तोड़कर ऐड कर दिया है, चार से पाँच लहसुन की कलियां। अब हमारा बघार तैयार है। स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और अब बघार ऐड कर देंगे दाल में। तो बहुत ही एहतियात से बघार देना है, क्योंकि ये आपके हाथ पर उछल सकता है। अब देखिए दाल डालने के बाद में इसे हमें फौरी ढक देना है, ताकि जो बघार के सारे फ्लेवर्स हैं वो दाल में अच्छे से आ जाएं। तो बढ़िया टेस्टी kulfe ki katli की रेसिपी तैयार है। देख सकते हैं आप कितनी मज़ेदार बनी है ये दाल। आप इसके साथ में खट्टी दाल भी बना सकते हैं। खट्टी दाल की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, चेक कर लीजिए। अब हम गोश्त फ्राई करेंगे। तो देखिए इसके लिए मैंने 250 ग्राम गोश्त लिया है। इसमें one teaspoon ginger garlic paste add करेंगे, वन थर्ड टीस्पून हल्दी का पाउडर, नमक ऐड करेंगे और one teaspoon red chilli powder. ये रेड चिली पाउडर मेरे घर का है तो इसका कलर इसलिए इतना लाल है। अगर आप होममेड रेड चिली के पाउडर की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। देखिए ये मसाला जो है हम गोश्त पर अच्छे से लगा के तीन से चार घंटे हमें इसे रखना है। इसमें कोथमीर ऐड करेंगे कटी हुई। जो हम ये मैरिनेट करके गोश्त रख रहे हैं इसकी वजह से मसाला अंदर तक जाएगा और बहुत ही टेस्टी हमारा गोश्त तैयार होगा। अब तीन चार घंटे के बाद में मैंने एक पैन में हाफ कप Oil गरम कर लिया है। इसमें मैं ये गोश्त ऐड कर रही हूँ और गोश्त को थोड़ा सा भून लेंगे कलर चेंज होने तक। अगर आपके पास में टाइम नहीं है तो आप सेम रेसिपी कुकर में बना सकते हैं।
अब गोश्त का कलर चेंज होने के बाद में मैंने एक गिलास इसमें पानी ऐड कर दिया और ढक कर गोश्त के गलने तक हम इसको पका लेंगे। अगर आपका गोश्त गलता नहीं है तो जैसे मैंने कहा आप कुकर में पका लें, लेकिन जो पैन में टेस्ट आता है मैरिनेट करके पकाने का वो बहुत ही टेस्टी बनता है गोश्त। तो अब देखिए एक बार मैं इसे फिर से बीच में खोलकर देख रही हूँ। अब ये पानी सूखने लगा है तो मैं इसमें दो बड़ी हरी मिर्ची है मेरे पास में, इसे कट करके ऐड कर रही हूँ। और थोड़े से करी लीफ, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है करिया पाक का इसमें। अब ये देखिए ड्राई हो गया है सारा गोश्त और गल भी गया है। तो लास्ट में मैं इसमें क्वार्टर टीस्पून हैदराबादी गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। गरम मसाला की रेसिपी मेरे चैनल पे है, अपलोड है, चेक कर लीजिए। और उतारने से पहले, बस स्टोव बंद करने से पहले मैं इसमें थोड़ा सा कटा हुआ कोथमीर यानी Coriander leaves ऐड कर रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार ये गोश्त तैयार हुआ है। इसकी खुशबू इतनी अच्छी आई है कि आपको भूख खुल जाएगी। तो देखिए अब ये टेस्टी कॉम्बिनेशन सर्व कर देंगे बॉयल्ड राइस के साथ में, ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी रेसिपी। और टेस्टी कॉम्बिनेशन अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking चैनल को। अगर आप खट्टी दाल बनाना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे उसकी रेसिपी है, चेक कर लीजिए। और तले हुए गोश्त की भी दो, दो तीन और रेसिपी है, आप वो भी चेक कर सकते हैं और अपना कॉम्बिनेशन बना सकते हैं।